हेलो फ्रेंड्स, आज है चौबीस जनवरी और हम डिस्कस करेंगे सिल्वर मेगा के बारे में, जो कि पाँच मार्च का कॉन्ट्रैक्ट है। हम डिस्कस करेंगे आने वाले समय में सिल्वर में क्या मूवमेंट देखने को मिल सकती है, साथ ही रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट का यूज़ करके आप किस प्रकार से ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं लास्ट टाइम जो हमने आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बताए थे उन्होंने यहाँ पर किस प्रकार से वर्क किया है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कल की डेट में यहाँ पर जो सिल्वर ने लो किया था seventy thousand and seven thirty one पर यहाँ पर लो किया था और जो हाई किया था seventy one thousand and two hundred, यानी हमने आपको जो रेजिस्टेंस बताया था सेवेंटी टू थाउजेंड, ना तो ये यहाँ तक गया, ना ही हमने जो डाउन साइड में आपको सेवेंटी थाउजेंड का सपोर्ट बताया था ना ही वहाँ तक गया। यानी कल यहाँ पर आपको सिल्वर में कोई खास मूवमेंट देखने को नहीं मिली। फ्रेंड्स, अगर आप हमारा लाइव मार्केट में सपोर्ट पाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के माध्यम से डीमेट अकाउंट ओपन करके नीचे दिए गए नंबर पर आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो अब डिस्कस कर लेते हैं आने वाले समय में आपको यहाँ पर क्या रेजिस्टेंस और सपोर्ट देखने को मिल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पर देख सकते हैं लाइव मार्केट में जो यहाँ पर अभी सिल्वर ट्रेडिंग कर रहा है seventy one thousand eight ninety five पर यहाँ पर ट्रेड कर रहा है और आज की डेट में जो यहाँ पर सिल्वर ने हाई किया है seventy two thousand one sixty five पर यहाँ पर हाई किया है और जो लो किया है seventy thousand and eight fifty पे किया है। यानी जो हमने आपको यहाँ पर रेजिस्टेंस बताया था सेवेंटी टू थाउजेंड, लगभग उसी लेवल के पास से यहाँ से फिर से ये डाउन आया है, यानी seventy two thousand one sixty five पर यहाँ पर गया और रेजिस्टेंस लेके फिर ये डाउन साइड में आ गया। यानी अभी इसने यहाँ पर सेवेंटी टू थाउजेंड के ऊपर सस्टेन नहीं किया है। जैसा कि हमने आपको बताया था अगर सेवेंटी टू थाउजेंड के ऊपर सस्टेन करता है तो ऐसी कंडीशन में फिर आपको यहाँ पर बाई साइड को प्रेफरेंस देना चाहिए और अगर वहाँ पर जाकर उसके ऊपर जाकर और एक घंटे की कैंडल अगर डाउन साइड में क्लोजिंग दे देती है, ऐसी कंडीशन में आपको यहाँ पर सेल साइड को प्रेफरेंस देना चाहिए। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अगर आपने सेवेंटी टू थाउजेंड के ऊपर जाने के बाद जैसे ही इसने सेवेंटी टू थाउजेंड के नीचे यहाँ पर क्लोजिंग दिया, उसके बाद में ये वापस से आपको यहाँ पर फाइव हंड्रेड पॉइंट डाउन साइड में आते हुए देखने को मिला। लगभग ये seventy one thousand and five fifty पर वापस से डाउन आया था। तो यहाँ पर अगर आपने सेल साइड की पोजीशन बनाई होगी तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर प्रॉफिट निकल के आया होगा। साथ ही फ्रेंड्स, मैंने आपको ये भी बोला था कि सिल्वर अभी काफ़ी डाउन आ चुका है, तो आपको यहाँ पर सेल साइड में पोजीशन लेके नहीं चलना चाहिए, आपको थोड़ा वेट करना चाहिए। अगर सिल्वर और भी डाउन जाता है तो आपको यहाँ पर बाइंग साइड कोई प्रेफरेंस देके चलना चाहिए, क्योंकि सिल्वर अचानक से अगर अप साइड में आया तो आप काफ़ी समय तक सेल साइड में फंसे हुए रह सकते हैं। तो जिन लोगों ने वहाँ पर हमारी बात मानी होगी अभी वो बेनिफिट में होंगे, और जिन्होंने यहाँ पर सेवेंटी थाउजेंड के अप्रॉक्स यहाँ पर सेल कर दिया होगा तो वो अभी लॉस में चल रहे होंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर फर्स्ट रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है सेवेंटी टू थाउजेंड पर। अगर सेवेंटी टू थाउजेंड के ऊपर ये सस्टेन करना चालू कर देता है तो फर्दर आपको यहाँ पर seventy three thousand and triple six पर एक रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा और इसके ऊपर अगर सिल्वर निकल जाता है तो फर्दर आपको सिल्वर सेवेंटी फाइव थाउजेंड तक जाते हुए देखने को मिलेगा और सेवेंटी फाइव थाउजेंड को अगर क्रॉस कर देता है तो फर्दर आपको यहाँ पर सेवेंटी एट थाउजेंड तक भी सिल्वर जाते हुए देखने को मिल सकता है। बात करें सपोर्ट लेवल की तो पहला सपोर्ट यहाँ पे निकल के आ रहा है सेवेंटी वन थाउजेंड पर। अगर सेवेंटी वन थाउजेंड के नीचे यहाँ पर सस्टेन करना चालू कर देता है तो फर्दर सिल्वर आपको यहाँ पर सेवेंटी थाउजेंड तक जाते हुए देखने को मिल सकता है। सेवेंटी थाउजेंड के नीचे चला जाता है तो सिक्सटी नाइन थाउजेंड पर एक सपोर्ट देखने को मिलेगा और सिक्सटी नाइन थाउजेंड के नीचे चला जाता है तो सिक्सटी सेवन थाउजेंड तक भी आपको यहाँ पर सिल्वर जाते हुए देखने को मिल सकता है। तो फ्रेंड्स, आप डिस्कस कर लेते हैं कि इन रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट का यूज़ करके आप किस प्रकार से ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो जैसा कि हमने आपको यहाँ पर एक सपोर्ट बताया है 71,000, अगर 71,000 तक यहाँ पर सिल्वर जाता है और जाने के बाद में वापस से बाउंस बैक लेके एक घंटे की कैंडल अगर ऊपर की साइड में क्लोजिंग दे देती है तो आपको यहाँ पर बाई साइड को प्रेफरेंस देके चलना चाहिए। और अगर एक घंटे की कैंडल नीचे की साइड में क्लोजिंग दे देती है, ऐसी कंडीशन में आपको यहाँ पर सिल्वर को सेल करके चलना चाहिए। ऐसे ही हमने आपको एक रेजिस्टेंस बताया 72,000, अगर 72,000 के ऊपर सिल्वर निकल जाती है और एक घंटे की कैंडल ऊपर की साइड में क्लोजिंग दे देती है, ऐसी कंडीशन में आपको सिल्वर को बाई करके चलना चाहिए। और अगर यहाँ पर फिर से ये डाउन साइड में आके एक घंटे की कैंडल नीचे की साइड में क्लोजिंग दे देती है तो ऐसी कंडीशन में आपको यहाँ पर सिल्वर को सेल करके चलना चाहिए। फ्रेंड्स, यहाँ पर जो भी मैं आपको लेवल्स बता रहा हूँ वो मेरी एनालिसिस के अनुसार बता रहा हूँ, जो कि जैसा कि मैं ट्रेड करता हूँ वही सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। ये वीडियो केवल एजुकेशनल पर्पज़ के लिए, यहाँ पर किसी भी प्रकार की बाइंग एंड सेलिंग की आपको रिकमेंडेशन नहीं दी जा रही है। आप मेरी एनालिसिस के अनुसार आपकी स्वयं की एनालिसिस करके ट्रेड ले सकते हैं। फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching the video.